नमस्कार दोस्तों, मैं सुझीत कुमार सिंग एद्वान्स एक्शनल ट्रेनिंग सेंटर से आपका स्वागत करता हूँ मेरे इस वीडियो टिटोरियल में जहां आप सीखते हैं कम्प्लीट, एद्वान्स एक्शनल एंड वीवीय मायक्र प्रग्रमिंग रिपोर्ट अट्रमेशन के लिए है दोस्तों हमारे एक कलीग है उन्होंने मुझसे सवाल पुछा, subscriber है sorry, कलीग बोल दिया मैंने subscriber है, उन्होंने मुझसे question पुछा है कि वो data में बहुत सारे row को highlight करते हैं वो जैसे कि उन्होंने कुछ QCB करते हैं और row को highlight करते हैं इस तरह से उनके बास जैसे बहुत सारे data है और बहुत सारे data में SEO इस row को highlight करते हैं हलाकि उनको मैं phone पर समझाने की कोशिस की थी बड़ फोन पर नहीं समझे इसे हमको उनके लिए video बनाना पड़ा तो इसमें क्या है कि बहुत सारे row हमारे highlight है और इस सारे highlighter row मुझे एक सार्ट चाहिए क्योंकि एक एक करके डूनना है तुरा सा मुस्किल होता है मैं चाहता है कि जितने भी highlighter row है यह highlighter रो मुझे एक जगह मिल जाए तो इसके लिए हम filter इस्तमाल कर सकते हैं तो home menu बार में या data menu बार में जाए और यहां sorting and filter में आप यहां पर filter का इस्तमाल करें और जिस जो column color अगर पुरी की पुरी row color है तो किसी भी column में चले जाए अगर कोई particular column filter colored है वहां पर आए और आपको यहां पर मिलता है filter by color तो filter by color पर क्लिक करेंगे और इसको select करेंगे तो सारा एक जगह आपको आ जाएगा अलाकि यह बहुत basic चीज है मेरे लिए क्योंकि इस तरह की छोटी चोटी वीडियो जिए बेसिक वीडियो जिम्हें अप्लोड नहीं करता हूं फिर मैं कहा किया लेकिन मैं आपको बता दू कि जब आप filter data को copy करेंगे तो एक काम और कर ले ऐसा करने से होगा क्या कि जो back end में data है वो back end का data आपका copy paste नहीं होगा, copy नहीं होगा, सिर्फ जो visible area है वो ही copy होगा, इसका ध्यान आप जरूर रखेंगे आसा है कि आपको इस topic समझने आ गई होगी और यह आपके office में, आपके काम में help किया होगा, इसलिए किसी तरह किसी भी तरह की question हो, doubt हो तो आप मुझसे पूर सकते हैं, WhatsApp नंबर है, मेरा Skype नंबर है, आप मुझे call कर सकते हैं, WhatsApp कर सकते हैं, Skype कर सकते हैं, और हमारी pain drive, recording pain drive बि और साथ interact होके मुझसे सवाल पूछ सकते हैं, इसके लिए website iptindia.com पर जाएं, या फीर मुझे call करें या WhatsApp करें, thanks for watching this video, have a nice day.